नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। लोकसभा चुनाव खत्म होने के बाद सबसे ज्यादा कोई सुर्खियों में रहा है तो वो लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं केंद्रीय मंत्री Chirag paswan रहे, क्योंकि जिस तरीके से उनकी पार्टी ने लोकसभा चुनाव में प्रदर्शन किया वो काफी सराहनीय था। लेकिन अब इसी बीच एक खबर आ रही है, बता दें कि एक लड़की ने अब Chirag paswan की मुश्किलें बढ़ा दी है, जिसके वजह से Chirag paswan की संसदीय सदस्यता भी रद्द हो सकती है, उन्हें मंत्री पद से इस्तीफा भी देना पड़ सकता है, क्योंकि वो लड़की Chirag paswan के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गई है और उनकी मांग है कि Chirag paswan को जल्द से जल्द इस्तीफा दिलाया जाए। हालांकि अब सवाल ये उठ रहा है कि ये पूरा मामला क्या है, आखिर ऐसा क्या Chirag paswan ने कर दिया है कि एक लड़की ने उनकी मुश्किलें इतना बढ़ा दिया है, यहां तक कि वो सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच गई है। ऐसे में Chirag paswan का जो राजनीतिक भविष्य है अब वो खतरे में दिखाई दे रहा है। तो इस वक्त हम इस सेक्शन में कई सहयोगी हमारे साथ उपस्थित हैं और इस पूरे मामले पर हम विचार विमर्श करेंगे कि आखिर ये पूरा मामला क्या है और किस तरीके से Chirag paswan के आने वाले समय में उनकी मुश्किलें बढ़ सकती है। सबसे पहले प्रिया, आप ये बताइए कि जिस तरीके से ये खबर आ रही है कि एक लड़की ने Chirag paswan के खिलाफ वो सुप्रीम कोर्ट गई है और मामला है यौन शोषण का, तो आप इसे किस तरीके से देख रही हैं?
जी। देखिए, सबसे पहले तो Chirag paswan आए दिनों जिस तरह से चर्चे में बने रहे हैं, बिहार के नेक्स्ट सीएम का उनका दावा ठोकने लगे थे लोग, जिसे लेकर कई विपक्षी भी नाराज थे। आज आप देखिए होंगे कि पीएम मोदी भी Chirag paswan को काफी ज्यादा मानते हैं।
हम्म, हम्म,
पूरे संसदीय दल के बैठक के दौरान वो Chirag paswan को जिस तरह से ट्रीट करते हैं, हाँ, हर बीजेपी के नेता में भी Chirag paswan खटकते हैं।
हर मौके पर वहां Chirag paswan से उनका प्यार दिखता है। हम्म, हम्म,
वहीं अब इस तरह के मामले सामने आते हैं, लेकिन हालांकि आपको बता दें स्वाति कि ये इस तरह की दरिंदगी जो काम है वो Chirag paswan ने नहीं किया है, बल्कि उनके चचेरे भाई ने किया है, जिसमें नाम उसने Chirag paswan का भी दिया है। वही 2021 में वो दिल्ली में जाकर इस चीज़ की एफआईआर की है। और आपको बता दें कि अब सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि Chirag paswan जैसे कि बिहार से बिलोंग करते हैं, तो उनको पहले इस केस को, इस चीज़ों को जाकर हाई कोर्ट में लड़ना चाहिए, याचिका दारिज करनी चाहिए, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट मामला में जाता है ये केस है।
विकास, एक यहाँ पे रोकेंगे प्रिया।
लेकिन इस तरह की चीजें सामने आती हैं।
हाँ विकास, आप इस मामले पर क्या कहना चाहेंगे?
हाँ।
क्या ये जो आरोप लग रहा है Chirag paswan पर, उसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, आरोप लग रहा है, आरोप गंभीर है। किसी भी अगर महिला का या लड़की का अगर सम्मान की बात हो तो उससे समझौता नहीं किया जा सकता है, क्योंकि हमारे घर में भी बहन बेटियां होते हैं।
बिल्कुल।
Chirag paswan भी यही कहते हैं कि महिलाओं का आत्मसम्मान के लिए वो हमेशा खड़े रहे हैं। वैसे में Chirag paswan पर इस तरीके का आरोप लगना ये कहीं ना कहीं शर्मनाक है।
एक तरफ जहां जनता उन्हें भावी मुख्यमंत्री के रूप में देख रही है।
लेकिन बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन ये जानने की और समझने की ज़रूरत है कि जो Chirag paswan बिहार और देश को आगे बढ़ाने का बात कर रहे हैं, उस समय वो लड़की कहाँ थी जब Chirag paswan सांसद बनने के लिए निर्वाचन आयोग में अपना फॉर्म जमा कर रहे थे, उस समय वो लड़की कहाँ थी जब chirag paswan शपथ ले रहे थे? तो सवाल उठते हैं। अब ये भी सवाल उठ रहे हैं कि भाई ने उनके साथ यौन शोषण किया था, लेकिन chirag paswan को भी इसमें घसीटा जा रहा है। तो क्या chirag paswan को ब्लैकमेल करने के लिए घसीटा जा रहा है? chirag paswan का जबरन नाम तो नहीं घुसाया जा रहा है? इसमें कहीं विपक्ष के लोगों का हाथ तो नहीं है कि लड़की को अब आगे फिर से एक बार लाया गया है? क्योंकि मामला 2021 का है, 2021 में भी वो सांसद थे, उस समय क्यों नहीं ये मामला उठाया गया?
अच्छा, आपने बोला कि उनके भाई आरोपी हैं, chirag paswan को घसीटा जा रहा है, तो उनके भाई बोले तो प्रिंस राज।
जी। जी बिल्कुल, आ, प्रिंस राज पर यौन शोषण का आरोप लगा हुआ है, ये सभी को पता है और सभी लोग जानते भी हैं कि आ, वो यौन शोषण के आरोपी है, लेकिन अभी तक आरोप आरोप लगना, आरोप सिद्ध होना, दोनों में फर्क होता है।
तो इसमें chirag paswan का नाम जानबूझकर सिद्ध होना बहुत फर्क होता है। बिल्कुल।
मैं भी किसी पर आरोप लगा दूं और उसे आ, कोर्ट तक मैटर को लेके चले जाऊं, लेकिन मुझे वहां साक्ष्य जमा करना होता है। अब अगर ये कह रही है कि chirag paswan का संसदीय जो सदस्यता है उसे खत्म कीजिए, वो मंत्री कैसे बन सकते हैं, तो देखिए मामला अब जांच का है। chirag paswan केंद्रीय मंत्री हैं, बहुत बड़ा मामला है, क्योंकि जब अब महिला फिर से एक बार इस मामले को उठा रही है, हालांकि 28 अगस्त को इस पर सुनवाई होनी है, लेकिन उसके साथ साथ कोर्ट ने उन्हें ये भी कहा है कि पटना का मामला है, आप पटना जाइए, हाई कोर्ट जाइए, आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट नहीं आ सकती है।
हम्म, पहले हाई कोर्ट जाइए। हम्म।
मामला एफआईआर भी दर्ज कहाँ हुआ है? दिल्ली में हुआ है। तो आखिरकार कारण क्या है कि अट्ठा जी 28 अगस्त को आ, जी, तो अब देखिए आप सब कुछ बिहार में होता है, लेकिन आप सब कुछ दर्ज कहाँ कर रहे हैं?
इस पर सुनवाई 28 जुलाई को होने वाली है, 28 अगस्त को। हम्म। हम्म।
दिल्ली में, दिल्ली में कर रहे हैं।
सुप्रीम कोर्ट दिल्ली पहुंच रहे हैं, बिल्कुल
क्या कारण है कि आप बिहार पर भरोसा नहीं कर रहे हैं, आप डायरेक्ट बार-बार दिल्ली चले जा रहे हैं? किस चीज़ का आपको डर है? आप बिहार में आइए ना, बिहार में आपको सुप्रीम कोर्ट भी बोल रहा है आने के लिए, हाई कोर्ट के पास आप आइए, दूध का दूध पानी का पानी होगा, जांच का विषय है, जांच करवाइए।
बिल्कुल।
अगर आपको संतुष्टि नहीं हो रहा है, अगर आपको डर है तो आप सीबीआई जांच का मांग कीजिए।
हम्म, हम्म।
मामला हाई प्रोफाइल है, केंद्रीय मंत्री से जुड़ा हुआ है, तो सीबीआई जांच तो होनी ही चाहिए कि किसका हाथ है इसमें।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। मधुबाला, जैसे कि विकास ने बोला कि जिस तरीके से chirag paswan सांसद बने, मंत्री बने, लेकिन उस वक्त उन पे कोई आरोप नहीं लगा। अब जैसे ही इस वक्त वो तेजी से हर तरफ उनकी चर्चा हो रही है, लोग उनकी तारीफ कर रही है, लोग उन्हें भावी मुख्यमंत्री के तौर पर chirag paswan को देख रहा है, तो अचानक उनका नाम आता है और वो भी यौन शोषण में। उनका आरोप लगता है कि उन्होंने यौन शोषण किया है, लेकिन विकास का ये कहना है कि या तो इसमें विपक्षी दल का हाथ हो सकता है या जानबूझकर उनका नाम घसीटा जा रहा है, chirag paswan को फंसाया जा रहा है।
देखिए, सबसे पहले तो हम बात करते हैं chirag paswan की, तो chirag paswan दावा करे, बोले या कुछ भी, chirag paswan ऐसा नहीं कर सकते हैं। लेकिन अभी मामले सामने नजर आ रहे हैं जिस तरीके से, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है, हाई कोर्ट में भी इस पर सुनवाई होगी। हम्म।
लेकिन आपको बता दें स्वाति, सबसे पहली बात कि उनके भाई पर ये आरोप लगा है।
हम्म।
अभी chirag paswan पे आरोप लगाया जा रहा है, वो भी जबरदस्ती।
और वो भी आरोप अभी सिद्ध नहीं हुआ है।
जैसा कि जैसा कि विकास भी कहे वो अभी सिद्ध नहीं हुआ है और ये आरोप अभी देखिए तो गलत है।
सिद्ध नहीं हुआ।
और प्रिंस राज की बात कर लेते हैं। प्रिंस राज पर ये आरोप लगाया है उस लड़की ने कि उन्होंने नशीला पदार्थ दे करके उनको बेहोश कर दिया है और तब उसके बाद उनके साथ मतलब वो गलत, यहाँ तक कि प्रिंस राज पर यह भी आरोप लगा था स्वाति कि उनका उनके साथ शादी करने का वो झांसा दिए और उसके बाद उसके साथ नशीला पदार्थ दे करके, लेकिन ये मामले अभी सामने नहीं आए हैं कि आखिर प्रिंस राज ने किया है नहीं किया, अभी इसके भी खुलासे नहीं हुए हैं, बिल्कुल नहीं।
हम्म। हम्म। आरोप अभी सिद्ध नहीं हुआ है।
लेकिन बात करते हैं chirag paswan की, तो chirag paswan का अभी जिस तरीके से क्रेज बढ़ा हुआ है, नाम बढ़ा हुआ है, तो ये कहीं ना कहीं बड़ा हाथ है chirag paswan को फंसाने में।
हम्म।
लेकिन chirag paswan फंसेंगे नहीं, ये मामला आपको जल्द ही मिलने वाला भी है।
देखिए देखिए स्वाति, इसमें हम आ, एक जो मुद्दा है, एक जो आ, आपको पॉइंट है इसमें नोट करने वाला होगा।
हाँ।
लड़की कहती है कि मुझे शादी का झांसा दिया गया था।
हम्म।
जब आपको शादी का झांसा दिया गया था तो आपसे रेप अगर तो नहीं हो सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल,
दोनों की जो भी हुआ होगा दोनों की मर्जी से हुआ होगा।
मर्जी से हुआ होगा।
अगर आपको वो शादी का झांसा दे रहा है, आप उसे रिलेशन में है, तो आप कैसे ये आरोप लगा रही है कि उसने नशीला नशीला पदार्थ दिया, नशीला पदार्थ पानी में दिया।
हाँ, फिर आप इतना दिन से कहाँ थी?
तो भाई एक तरफ आप कह रही है कि मुझसे प्यार करता था, कह मुझे वादा किया था कि शादी करूंगा, दूसरी तरफ कह रही है कि मुझे नशीला पदार्थ दिया पानी में, तो दूध का दूध पानी का पानी तो यही हो रहा है कि क्या मैटर है।
और ये देखिए स्वाति कि ये मामला 2021 का है, लेकिन ये चुनाव के दौर परिणाम जो है 2024 में है, तो अब उनको chirag paswan याद आ रहे हैं। इसमें हो सकता है कि जी
हाँ, और तीन साल से आप गायब थी और अचानक फिर आप
बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल
आती हैं, chirag paswan का आप नाम लेती हैं।
बिल्कुल। और
हो सकता है इस पे विपक्षी भी कहीं chirag paswan का जिस तरह से अभी आवाज और हाँ बिल्कुल।
हाँ, मतलब ये एक सोची समझी साजिश भी हो सकती है
बिल्कुल।
देखिए स्वाति, आपको बता दे एक बात तो यौन शोषण, यौन शोषण इस टाइम का माहौल जो है ना काफ़ी, देखिए कि इस बीच में हम ये नहीं कह सकते हैं कि यौन शोषण या फिर कुछ भी, लड़कियां भी कहीं ना कहीं बदनाम कर देती हैं लड़कों को और बुरे फंसते भी हैं लड़के।
मधुबाला। हम्म। हम्म।
हम आपको बता देते हैं स्वाति, जिस तरीके से वो लड़की का कहना है कि मेरे साथ यौन शोषण हुआ, तो यौन शोषण हुआ तो आखिर जब हुआ तो आप उस टाइम पे आप चुप थी, अभी आप उनके भाई पर भी आरोप लगा रही हैं ज़बरदस्ती, आप प्रिंस राज पर भी आरोप लगा रही हैं। और जहां तक बात है स्वाति, तो कुछ केसेस में ये भी देखने को मिलते हैं कि हर जगह लड़के ही गलत नहीं होते हैं, कहीं ना कहीं इस चीज का झूठा दावा भी किया जाता है, झूठा
हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म। हाँ।
मधुबाला जी, मधुबाला, इसमें मैं कहना चाहूंगी, बिहार में अक्सर देखा जाता है कि आपके साथ छेड़खानी किसी और ने की, लेकिन फंसता पूरा परिवार है।
फंसाया भी जाता है, बदनाम कोई और होता है। एग्जैक्टली,
जब केस करने जाते, एफआईआर करने जाते, तो वो पूरे खानदान का नाम दे देते हैं।
और chirag paswan के मामले में भी यही हुआ, पहले भाई पे आरोप लगता है और अब chirag paswan
यही हुआ है जी बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
का नाम घसीटा जाता है।
बिल्कुल।
अच्छा विकास, आप इसको किस तरीके से देख रहे हो, जिस तरीके से आरोप लगा और गंभीर आरोप है, ये छोटा मोटा कोई आरोप नहीं है, और इस वक्त जिस तरीके से chirag paswan सफलता की ऊंचाइयों पर जा रहे हैं और इस तरीके का अचानक आरोप लगता है तो उनकी छवि को इससे कितना हानि होगा?
जी। जी। देखिए छवि का हानि तो होगा।
हम्म।
आ, हम आपको बता दें कि आ, जिस लड़की ने आरोप लगाया है, आ, हम भी उनके साथ खड़े हैं। अगर उनके साथ ये सब कुछ हुआ है, अगर आ, उसमें प्रिंस राज ने उनके साथ रेप किया है तो हम खड़े हैं।
हम्म।
हम चाहेंगे कि उस लड़की को इंसाफ मिले, हम उनकी आवाज़ बनेंगे।
इंसाफ मिले, बिल्कुल।
लेकिन आवाज़ बनने के साथ साथ में आपको ये भी देखना होगा स्वाति कि 2021 में आपने जब मामला दर्ज कराया था, 2024 में जब चुनाव हो रहा था, जब chirag paswan सांसद बनने के लिए हर जगह जगह पर अपना प्रचार कर रहे थे, तब आपको याद नहीं आया, तब आपको याद नहीं आया कि वो सांसद बनना, बनने जा रहा है, तो यानी कि वो क्राइटेरिया कुछ ना कुछ तो फिलअप नहीं किया होगा।
उस दौरान आप कहाँ थी? हम्म।
तब आपको ये याद नहीं आया कि उन्होंने निर्वाचन आयोग में सही सूचना प्रदान नहीं किया है।
बिल्कुल।
अब आप कह रही है कि जो निर्वाचन आयोग में फॉर्म भरा गया है उसमें मेरा केस का जिक्र ही नहीं है, ये जिक्र ही नहीं है कि chirag paswan पर यौन शोषण का आरोप है। हालांकि जब chirag paswan को देखेंगे या उनके जीजा जी का जो फॉर्म था आप उसे देखेंगे तो तमाम उन पर जो एफ आई आर है उसका दर्ज किया गया है, हालांकि किया गया है, लेकिन इस मामले का जिक्र नहीं किया गया है।
जिक्र किया गया है, बिल्कुल, हाँ।
अब उसी को हथियार बनाकर लड़की आगे आई है, कह रही है कि निर्वाचन आयोग के साथ धोखा दिया गया है, निर्वाचन आयोग को जल्द से जल्द chirag paswan के जो संसदीय सदस्यता है उसे रद्द करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर गलत तरीके से chirag paswan सांसद बने हैं।
सदस्यता है उसे रद्द कर देना चाहिए। बिल्कुल।
अब मामला कोर्ट में है, देखिए आ, मामला कोर्ट में जा चुका है। अब कोर्ट का जो निर्णय निकलकर सामने आएगा, अगर कोर्ट से chirag paswan को झटका लगता है तो वो सांसद नहीं रहेंगे।
बिल्कुल।
अगर कोर्ट chirag paswan को सजा दे देता है, चाहे वो छः महीने का ही सजा दे या छः साल का दे या सात साल का दे या उन्हें दोषी मान लेता है, उसी समय chirag paswan को हर जगह से इस्तीफा देना पड़ेगा।
देखिए, जब तक खुलासे नहीं होंगे तब तक chirag paswan पे कुछ भी आरोप नहीं लग सकता है।
बिल्कुल
और बता दें आपको, जिस तरीके से कोर्ट कचहरी का जो बात होता है ना, तो वो जब तक आप सारा कुछ प्रूफ ला करके नहीं रखोगे सामने,
हाँ, साक्ष्य रखिएगा, कोर्ट का फैसला
बिल्कुल।
जब तक आप कुछ भी नहीं करिएगा तब तक chirag paswan पे कुछ भी नहीं होने वाला है।
आएगा तभी आप हम्म।
और रही बात यहाँ तक कि जिस तरीके से ये लड़की अचानक से अब फंसा रही है, तो कहीं ना कहीं भैया दाल में कुछ काला है। जिस तरीके से विपक्षों का भी दावा लगातार chirag paswan को लेकर के है कि ऐसे नहीं ऐसे, तो ये कहीं ना कहीं कुछ पीछे का राज छुपा हुआ है Swati.
मतलब chirag paswan को मोहरा बनाया जा रहा है, कहना
और ये बिल्कुल बिल्कुल।
चिराग, chirag paswan का जो बढ़ता क्रेज है, चिराग बिहार में ही नहीं देश में, उस बढ़ते क्रेज से कहीं विपक्ष डरा हुआ तो नहीं है, और अब इसी का फायदा तो इस लड़की के जरिए नहीं उठाया जा रहा है, ये भी देखने वाली बात होगी।
मतलब लड़की एक सिर्फ जरिया है और मकसद है chirag paswan का जो राजनीतिक भविष्य है उसको खत्म करना।
अब, अब बढ़ता हुआ क्रेज को घटाना। जी आ, अब देखिए chirag paswan Modi के हनुमान माने जाते हैं। अब chirag paswan भी चाहेंगे कि जल्द से जल्द जो उन पर ये गंभीर आरोप लग रहे हैं उसका खुलासा हो जाए।
हाँ। हम्म।
तो अब चिराग बिल्कुल बिल्कुल
और निष्पक्ष निष्पक्ष
देखिए
अब
जांच हो इसकी।
देखिए हम लोग हम ही लोग देखिए, कोई भी नॉर्मल इंसान भी देखिए, किसी पे भी कुछ भी आरोप लगाया जा सकता है, और जब तक उसका Chirag paswan को ही अभी साइड कर लेते हैं, लेकिन अभी प्रिंस राज पे भी वो लगा हुआ है, प्रिंस राज को भी काफ़ी परेशानी हो रही होगी।
हाँ। हम्म।
लेकिन बात करते हैं chirag paswan की, आरोप लगा है, आरोप हट भी जाएगा, क्योंकि किसी पे भी आरोप लग सकता है। हम ही किसी पे आरोप लगा दे कि मेरे साथ इस तरीके का, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
मामला कोर्ट में है और आखिरी फैसला तो कोर्ट का ही आएगा, तभी तय होगा।
हालांकि आठ अट्ठाईस अगस्त को तो ये तो क्लियर हो जाएगी क्योंकि सुनवा, सुनवाई होगी जब दिल्ली सुप्रीम कोर्ट में हो या फिर हाई कोर्ट में हो, ऑफ कोर्स उसका तो रिजल्ट आपके सामने होगा।
हाँ।
और यहाँ ये देखने की बात है कि ये सब सारे मामले से छवि किसकी खराब हो रही है, तो chirag paswan की।
बिल्कुल नहीं खराब होगी, क्योंकि बता दें आपको आ, किसी पे भी हम हम लगातार यही चीज़ रिपीट करेंगे कि आरोप तो भैया किसी पे भी लगता है, और बड़े से बड़े नेता हो या फिर बड़ा चेहरा हो, आरोप किसी पे भी लगता है,
और जब तक सिद्ध नहीं होता आप इसको
देखिए अ,
आप इसको
सच नहीं मान सकते।
स्वाति, अ, एक ही कहेंगे कि जिस तरीके से एनडीए का यानी कि बीजेपी का जो कमल छाप है वो कीचड़ में रहता है, कीचड़ में रहकर भी कमल पे आप देखेंगे तो खिलता है, एक दाग नहीं होता है उस पर, दूर से पता चलता है कि कमल का फूल है।
सच नहीं मान सकते हैं। बिल्कुल कमल खिल रहा है, एग्जैक्टली विकास। हम्म और बात करें,
उसी तरीके से chirag paswan पर कीचड़ उछालने की जो कोशिश अगर की जा रही है उसके माध्यम से, अब ये जांच का विषय है, मैं बार बार बोलूंगा कि जांच होनी चाहिए, दूध का दूध और पानी का पानी
पानी
पानी का पानी, जी
होना चाहिए, आ, लेकिन इस समय आरोप लग रहे हैं, कीचड़ उछाले जा रहे हैं।
होना चाहिए, बिल्कुल
अब देखिए वो कीचड़ धुलने के बाद और कितना ज़्यादा chirag paswan निखरेंगे अगर उन पर आरोप सिद्ध नहीं होता है, और कितना ज़्यादा निखर कर सामने आएंगे, उसके बाद विपक्ष और ज़्यादा परेशान होगा।
बिल्कुल। देखिए जैसे आपको बता दें स्वाति, जो जिस पे जितना आरोप लगता है वो उतना ऊंचाई पे पहुंचता है। chirag paswan पे अभी आरोप लगाया जा रहा है, इसका खुलासा तो अभी हुआ नहीं है, तो भैया आरोप लग रहा है तो लगे, अभी उनके साथ फैसला जब होगा, सुप्रीम कोर्ट जब भी फैसला सुनवाई करेगी, सामने आपके सामने आ जाएगा रिजल्ट की क्या कुछ हो रहा
और ये तो ये तो राजनीति ही है और ये तो
हाँ, सच और झूठ है,
है।
राजनीति है, राजनीति में तो जरूर एक ना एक केस होने ही चाहिए।
बिल्कुल
वही मामला chirag paswan जी के साथ हो रहा है।
बिल्कुल।
जी
आ, एक आखिरी यही रहेगा कि आ, कहा जाता है ना कि जो जितना बदनाम हुआ है उसका उतना नाम हुआ
नाम
नाम हुआ है,
है।
होता है।
बिल्कुल
जी जी
तो chirag paswan अभी बदनाम भले हो रहे हैं इसके आ, का, इस लेकिन नाम भी
हालांकि नाम भी उनका हो रहा है।
बिल्कुल
हो रहा है। और ये मामला जब खत्म होगा, जब chirag paswan आ, पाक साबित होंगे, तो उस समय chirag paswan और ज़्यादा निखर कर सामने आएंगे।
निखर करके सामने आएंगे जनता के बीच, बिल्कुल।
तो जैसा कि आपने सुना, इस वक्त chirag paswan को जानबूझकर फंसाया जा रहा है, ऐसा कहना है लोगों का, क्योंकि जिस तरीके से इस वक्त chirag paswan का हर जगह क्रेज देखने को मिल रहा है, लोग उन्हें मुख्यमंत्री के तौर पर अब देख रहे हैं। कहना है कि बिहार का अगला भविष्य chirag paswan के हाथ में ही जाने वाला है। और इसी बीच एक लड़की आती है और chirag paswan पर इतना गंभीर आरोप लगाती है, सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाती है और उनकी संसदीय सदस्यता रद्द करने की मांग करती है, मंत्री पद से इस्तीफा देने की मांग करती है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये बिहार का मामला है तो सबसे पहले आपको पटना हाई कोर्ट जाना चाहिए। हालांकि इस पर सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में भी 28 अगस्त को होगी, कोर्ट ने तारीख दिया, लेकिन अब देखना यह होगा कि किस तरीके से आने वाले समय में जो कोर्ट का फैसला आता है वो किसके पक्ष में आता है। यदि chirag paswan के पक्ष में फैसला नहीं आया तो हो सकता है कि आने वाले समय में chirag paswan की मुश्किलें बढ़ सकती है, लेकिन अभी जो आरोप लगा है वो सिद्ध नहीं हुआ है। ऐसे में कुछ भी पहले से तय करना ठीक नहीं है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news 24। धन्यवाद।